Hi guys, welcome back to your YouTube channel exam updates. स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam updates में। जैसा कि आप सभी के लिए फिर मैथ का प्रीवियस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज चल रहा था आपके polytechnic entrance exam 2020 का। आप चाहे यूपी के हो, दिल्ली के हो, चाहे किसी भी स्टेट के polytechnic का है, अगर आपको प्रिपरेशन कर रहे हैं 2020 के polytechnic entrance exam के लिए तो आपके एंट्रेंस एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। और क्वेश्चन देखिए दोस्तों, आपका जो है प्रीवियस ईयर का इस सीरीज चल रहा है, तो प्रीवियस ईयर देखिए क्वेश्चन उठाया गया था आपका 2008 2014 में polytechnic में। और देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है, टेन थ्री एल, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन कर रहा है tan three A into tan two A into tan A बराबर होगा, यानी इसका मान क्या होगा, चारों ऑप्शन दिया गया है। तो सबसे पहले सॉल्व करने से पहले बता दें, अगर चैनल पर पहले ही विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आपको ऐसे ही नए अपडेट वीडियो सबसे पहले मिले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के साथ साथ। एंड आपको यहाँ पर physics का भी इंपॉर्टेंट numerical चैप्टर मिल क्वेश्चन मिलेगा and chapter wise percentage and other question important जो मैथ के हैं उसका ट्रिक भी मिलेगा। और आपको बता दें आप हमारे telegram group and Facebook page से जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको कोई भी कन्फ्यूजन हो तो वहां डायरेक्टली मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो जुड़ जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में। चलिए सॉल्व करते हैं क्वेश्चन आप सभी का। क्वेश्चन फ्रेंड्स बहुत ही लॉजिकल है, तो इसलिए फोकस करना है। तो आपको बता दें उसका मान रखने के लिए आपको निकाल सबसे पहले यहाँ से सॉल्व करना पड़ेगा। Tan three A minus two A, ये टू ए से हम लोग निकालेंगे tan A tan two A into tan three A का मान। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर जो कह रहा है आपका tan three A tan two A tan A का मान निकालना हमको। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, tan three A minus two A equal to formula रखते हैं हम लोग। तो आपको पता है tan three A minus two A से हम पूरा फार्मूला निकाल लेंगे आंसर क्वेश्चन के बराबर क्या होगा। तो tan three A minus two A रखते हैं, तो आपको पता है tan A minus tan B बराबर होता है tan A minus tan B बटे one plus tan A into tan B. तो आप इसको लिख सकते हैं tan three A minus two A बराबर लिख सकते हैं इसको आपको फार्मूले के हिसाब से tan three A minus tan two A upon one plus tan two A into tan three A. तो ये फार्मूला हो गया। अब इसको आपको पता होगा हमको करना है इसमें मल्टीप्लिकेशन और भी क्रॉस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो आपको सबसे पहले यहाँ देखिए आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे यहाँ पर टेन ए कैसे आया। तो आपको बता दें tan three A minus tan two A, जब थ्री ए में से टू ए घटाएंगे तो आपका बचेगा वन ए, मतलब केवल ए हो जाएगा, तो इसलिए टेन ए रखेंगे। अब देखिए आपका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होगा तो टेन ए इंटू यहाँ से जो है कोष्टक में हो जाएगा one plus tan two into tan three A. अब देखिए इक्वल टू करेंगे, आपका ये वाला क्रॉस यहाँ पर एक ही है तो हो जाएगा ऐसे ही बराबर हो जाएगा आपका tan three A minus tan two A. अब इसको चलिए सॉल्व करते हैं हम लोग, और तो यहाँ से इसको और करेंगे हम लोग टेन ए, अभी पहले इसका इंटू कोष्टक जो है टेन ए का इंटू में गुणा कर लेते हैं जो कोष्टक के अंदर है, तो tan A plus tan A into tan two A into tan three हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा आपका tan three A minus tan two A. अब इसको और छोटा सॉल्व किया जाए तो आपको बता दें टेन ए हो जाएगा Tan A into tan two A into tan three, और ये आपका टेन ए जो है प्लस है, इस साइड जाएगा तो आपको माइनस होगा, तो यहाँ देखिए हो जाएगा आपका tan three A minus tan two A minus tan A, यानी जो यहाँ पर जो पूछा गया था आपका tan three A into tan two A और टेन ए बराबर हो जाएगा आपका क्या correct answer, tan three A minus tan two A minus tan A, तो आपका यही करेक्ट आंसर होगा। तो आपका यही देखिए क्वेश्चन पूछा गया था, तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा यही ऑप्शन हो जाएगा आपका कौन सा ऑप्शन आपका, देखिए ऑप्शन ए करेक्ट होगा, यही वाला tan three A tan two A tan A बराबर to tan three A minus tan two A minus tan A. मैं तो कहता हूँ फ्रेंड्स इसको कई लोग इसमें क्योंकि मान पहले basic tan three A minus tan two A से सॉल्व कर रहे हैं, तो इसलिए कई लोग कन्फ्यूज होंगे कैसे सॉल्व होगा, इसलिए आप लोग क्या काम करिए, हालांकि रिपीटेड क्वेश्चन आ रहा है देखिए कई बार, तो आप लोग क्या करिए इसको केवल आंसर याद कर सकते हैं, नहीं तो लॉजिक जान लीजिए कैसे सॉल्व करना है, अगर यहाँ पर और कुछ चेंज करके तो सॉल्व हो जाएगा। तो वीडियो पसंद हो लाइक कर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।